मकाई पालक पालक को अच्छी तरह से धोके हमें उबाल लेना है मकाई पालक बनाने की विजी शुरू करते हैं यहाँ पे मैंने लिए हैं दो टेदल स्पून पेल फोड़ा सा हिंग के बाद हम डालेंगे आजी टी स्पून जीरा अच्छी से भून लेंगे एक मिल्ची बारीक कटी हुई वह हम डाल लेंगे इसे भी अच्छी तरह से बून लेंगे अगर आपको और ठीक अची यह रहेगा तो आप ब्रो से तीन मिल्ची डाल चकते हैं हमारा नेक्स्ट आइटम है लेसुन यहापे मैंने 10 से 15 लेसुन को अच्छी करे से और बारी छोटा सा चौप कर लिया है आप चाहे तो आप पेस्ट भी कर सकते हैं अगर आपको दर दरा खाने में मजा ना आए तेकिन यह जो हम चौप करते हैं और फिर इसे भूंते हैं तो फोड़ा सा जो लेसुन रहता है गोल्डेन ब्राउन हो जाता है और सब्जी का स्वार भी बहुत ही बढ़ी आता है कि इस सब्जी में लेसुन ज्यादा लगता है हमने जो जो अधरक लिया है बहुत ही थोड़ा लिया है आज जी टीश्पूल छोटा चौप किया हुआ जैसे कि हमारा लेसुन अब थोड़ा सा गोल्डेन इश ब्राउन हो चुका है तो हम इसके अंदर डालेंगे मीडियम प इसे भी बढ़िया तरीके से दूम लेंगे प्याज हमारा हलका सुनेरा रंका हो चुका है अब हम इसके अंदर डालेंगे एक चत्थाई चमाच हल्दी और आधी टीश्पून गरम मसाला पिर आधी टीश्पून कसूरी मेथी और आधी टीश्पून लाज मेच पाउदर और एक टीश्पून नमक नमक स्वाद अज़सर यह सब्जी हमारी बनेगी पाज़न के लिए एक टाइन के लिए धीमी आच पे हम मसाला बूनने देंगे तब तक हम बना लेंगे यह जो पालक मैंने निकाल के रखी है पानी में से इसे ग्राइंड करनी है मसाले हमारे बून के रेडी हो चुके है इसकी महच भी बहुत बढ़िया आ रही है तब हम इसके अंदर डालेंगे पालक ग्राइंड किया हुआ और अच्छी तरह से मिला लें आप इसके अंदर थोड़ी और सब्सक्राइब डाल सकते हैं यसे कि ब्रोकोली बच्चे नहीं खाते हैं तो थोड़ी सी काट काट के डाल सकते हैं छोटा काट के अभी हमने थोड़ा सा पाने डाला है इसके अंदर ग्राइंडर का ही इसे दीमी आज पे पकने देंगे तीन मिनिट तक तीन मिनिट हो चुके हैं अब इसके अंदर हम डालेंगे दो पूरे मकई के दाने जो निकाल के रखे थे और उबाल के रखे थे वह हम इसके अंदर डालेंगे आप थोड़ा सा पनीर भी आड़ कर सकते हैं अगर आपको पसंद हो आपको जितना ग्रेवी चाहिए उससे साबसे आप पाने डाल डाल दीजेगा अब हम इसे भखे रखेंगे पाच मिनिट तक पाच मिनिट हो चुके हैं और हमारे मकाई और पालक की सब्धिमी तयार हो चुके हैं हमारा लास्ट के दो इंग्रीडियंट बाकी है हम इसके अंदर डालेंगे खोड़ा सा स्वात के लिए धनिया और हमारा मैजिकल इंग्रीडियंट दो टेबल स्पुन मलाई फ्रेश घर की दूद की मलाई आप अमुल की क्रीम भी यूज कर सकते हैं यह बन गई है हमारी मुकाई पालक सब्दी तयार आपको यह डिश पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें कमेंड करें लाइक करें और शेल जरूर कीजिएगा थैंक्यू